Hi everyone, what's up, welcome to Apna College. अगर मैं आपको कहूँ कि राहुल की करंट गर्लफ्रेंड की एज हमें एक वेरिएबल में स्टोर करनी है, तो आप कहोगे कि भाई एक इंट वेरिएबल बना लो एज करके और उसमें डाल दो उसके एज, ठीक है। लेकिन what if मैं आपको कहूँ कि राहुल की अभी तक की जो भी सारी गर्लफ्रेंड्स रह चुकी हैं उन सब की एज जो है आपको एक लिस्ट में स्टोर करनी है, ठीक है। लिस्ट समझते हो ना, तो वो कैसे करेंगे? उसके लिए हम एक नया डेटा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये डेटा स्ट्रक्चर है array. Array is a data structure जो कि यूज़ होता है to store a list of variables of similar type, ठीक है। तो इस सिमिलर टाइप होना उनका बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे अगर आप फर्स्ट एग्जांपल देखोगे तो फर्स्ट एग्जांपल में सारे इंटीजर्स हैं, तो ये हमारा एक एरे हो गया, ठीक है। दूसरा आप देखोगे तो इसमें हमारे सारे कैरेक्टर्स हो गए, तो ये भी एक एरे हो गया। थर्ड वाला अगर आप देखोगे तो इसमें हमारा कैरेक्टर भी है और इंटीजर भी है और फ्लोट भी है, तो ये क्या हमारा एरे हुआ? नहीं, this is not an array, क्योंकि ये वेरिएबल्स जो इसमें है वो सिमिलर टाइप के नहीं हैं, राइट। तो अब समझते हैं कि ये जो एरे है, जो ये लिस्ट है, इसको स्टोर कैसे किया जाता है मेमोरी में। सबसे पहले अगर मेरे को किसी एरे को इनिशियलाइज करना है तो वो मैं करूँगी ऐसे। First of all I will mention the data type, ठीक है, कि जो वेरिएबल्स उसमें स्टोर होने वाले हैं उनका डेटा टाइप क्या है। उसके बाद आएगा हमारा एरे नेम और फिर ये ब्रैकेट्स में आ जाएगा साइज़। तो Arrays में हमें साइज़ मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। तो अगर मेरे को ये नंबर स्टोर करने हैं 10, 20, 30, 40, राइट, तो इसके लिए मैं एक एरे बना दूंगी 4 साइज़ का और उसका डेटा टाइप क्या होगा, इंट, ठीक है। तो अब हमने पहले वीडियोस में ये पढ़ लिया है कि जो एक इंट वेरिएबल होता है वो 4 बाइट्स यूज़ करता है, है ना। तो अगर हम एक एरे बना देते हैं जिसमें कि 4 इंटीजर्स हैं तो उसका साइज़ हो जाएगा 4 इंटू 4 बाइट्स, 16 बाइट्स, ठीक है, सिंपल मैथ्स। तो अगर ये 5 वेरिएबल्स हम स्टोर कर रहे होते हैं यहाँ पे तो 4 इंटू 5 20 बाइट्स का हो जाता हमारा एरे। तो होता क्या है कि जैसे ही हम एक एरे जो है डिक्लेयर करते हैं तो वहाँ पे जो हमारा मेमोरी है उस साइज़ के हिसाब से एरे के जो हम साइज़ मेंशन करते हैं और जो डेटा टाइप मेंशन करते हैं उसके हिसाब से वो एक हमें ब्लॉक ऑफ मेमोरी उस एरे के लिए दे देता है, उस एरे के लिए एक ब्लॉक ऑफ मेमोरी रिजर्व कर देता है, ठीक है। तो अगर आप समझिए कि ये जो मैंने बना रखा है ब्लॉक ऑफ एरे, ये हमें ब्लॉक दे रखा है फॉर आर एरे जो 4 साइज़ का है, है ना। तो यहाँ पे ये 16 बाइट्स का ये ब्लॉक है और ये जो मैंने एड्रेसेस लिख रखे हैं इनके, ये सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे समझाने के लिए लिख रखे हैं। वैसे ये जो एड्रेसेस होते हैं ये हेक्साडेसिमल फॉर्म में होता है, ठीक है। तो उसको बस समझने के लिए फॉर द सिंप्लिसिटी फैक्टर हम इसको डेसिमल में ले लेते हैं अभी। तो हमारा 2001 से लेके 2016 तक हमारे ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी जो है हमें, मतलब उतनी बाइट्स जो है हमें मिल जाएगी अपने एरे को स्टोर करने के लिए। और यहाँ पे 4 बाइट्स जो हैं उसमें एक इंटीजर हमारा स्टोर हो रहा होगा, राइट। तो फर्स्ट फोर में हमारा स्टोर हो रहा होगा 10, फिर उसके बाद जो 4 बाइट्स होंगे उसमें 20 एंड सो ऑन। अब अगर यहाँ पे मेरे को एरे में किसी भी वेरिएबल को मैंने एक्सेस करना है तो वो कैसे करूँगी मैं, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं इंडेक्सिंग। अब Arrays में जो है by convention in most of the languages जो इंडेक्सिंग स्टार्ट होती है वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है। तो अगर मेरे को 10 को एक्सेस करना तो मैं लिखूंगी एरे ऑफ 0, ठीक है। और अगर मेरे को 20 को करना एक्सेस तो मैं लिखूंगी एरे ऑफ 1, 30 को करना है तो मैं लिखूंगी एरे ऑफ 2, और 40 को करना है तो मैं लिखूंगी एरे ऑफ 3, ठीक है। तो अगर एन साइज का हमारे पास एरे है तो एरे 0 से लेके array of N minus one तक के हमारे एलिमेंट्स होंगे उस एरे में जिनको हम एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो मैं किसी भी जो एरे एलिमेंट है उसको एक्सेस कर सकती हूँ, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि इसको code कैसे करते हैं। तो अगर मेरे को किसी एरे को जो है डिक्लेयर करना है तो ये हम पढ़ चुके हैं कि कैसे करेंगे। मैं वही जो वहाँ पे समझा है वही चीज़ लिख रही हूँ यहाँ पे। और इसमें अगर मेरे को एलिमेंट्स डालने हैं सारे में तो या तो मैं हर एक एलिमेंट अलग से डाल सकती हूँ, ठीक है। ये हमने समझ लिया कि एक्सेस कैसे करेंगे हर एक एलिमेंट को, तो मैं लिख सकती हूँ कि एरे ऑफ ज़ीरो जो है टेन है और एरे ऑफ वन जो है वो ट्वेंटी है एंड सो ऑन। इसको एक दूसरा और सिंपलर वे भी होता है करने का, ठीक है, कि यहाँ पे हम जहाँ पे हम डिक्लेयर कर रहे हैं हमारा एरे वहीं पे हम उसे इनिशियलाइज कर दें। तो हम कर्ली ब्रेसेस में जो है लिख देंगे हमारे elements of the array which will be separated by commas, ठीक है। तो ये हमारा एरे हो गया। और अगर मैं यहाँ पे लिखूँ सी आउट एरे ऑफ थ्री तो मेरे को मिलना चाहिए फोर्टी आंसर, है ना। तो इसको एक बार ही देखते रन करके, और मिल गया हमें फोर्टी। क्यों? क्योंकि ये जो है ज़ीरोथ एलिमेंट हो गया टेन, फर्स्ट एलिमेंट हो गया ट्वेंटी, सेकंड एलिमेंट हो गया थर्टी और हमारा थर्ड एलिमेंट हो गया फोर्टी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब एक और तरीका होता है एरे को इनिशियलाइज करने का। ये तो हमने खुद इनिशियलाइज कर दिया। What if हमें यूज़र से लेकर इनपुट और फिर एरे बनानी है, तो हम क्या करेंगे? तो हम सबसे पहले तो यूज़र को कहेंगे कि पहले वो हमें साइज़ दे, है ना? क्योंकि एरे इनिशियलाइज करने के लिए हमें सबसे पहले उसका साइज़ चाहिए तो हम बोलेंगे यूज़र को कि पहले वेरिएबल बना देते हैं एन, ठीक है? एन जो है वो साइज़ हो गया और फिर हम यूज़र से ले लेंगे एन। उसके बाद हम अपनी एरे को डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद हम यूज़र को बोलेंगे कि अब जो है हमें एरे के एलिमेंट्स को इनपुट दे। तो अब इसको भी हम या तो ऐसे कर सकते हैं कि हम पहले इसको एरे ज़ीरो लें, फिर array one, array two and so on, या फिर हम सीधा क्या कर सकते हैं, एक फॉर लूप लगा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे आई को हम लूप करेंगे फ्रॉम ज़ीरो टू एन तक, ठीक है, लेस देन एन तक, और यहाँ पे हम इनपुट ले लेंगे एरे ऑफ आई, है ना। तो इससे हमारी जो पूरी एरे है वो हम यूज़र से इनपुट ले लेंगे। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, एक बारी ये जो हमने एरे यूज़र से ली है इसको आउटपुट कराते हैं। अब आउटपुट कराने के लिए हम सेम फॉर लूप दोबारा लगा देंगे, है ना, क्योंकि हमें तो पता नहीं है कि यूज़र ने एन क्या डाला है, तो हम फॉर लूप लगा देंगे और हम यहाँ पे सिन की जगह कर देंगे सी आउट, को स्पेस डाल देती हूँ, ठीक है। रन करते हैं। मैंने फाइव साइज़ की जो है एक एरे बनाई जिसमें मैं एलिमेंट्स डाल रही हूँ ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन। तो ये हमारे एरे के जो भी हैं वैल्यूज़ वो प्रिंट हो गए, ठीक है। तो हमने सीख लिया कि एरे को डिक्लेयर कैसे करते हैं, इनिशियलाइज कैसे करते हैं, इनपुट कैसे लेते हैं और आउटपुट कैसे देखते हैं। तो अब एक क्वेश्चन देखते हैं सिंपल सा एरे पे। तो इसमें हमें क्या करना है कि हमें यूज़र से एक एरे लेनी है इनपुट ऑफ साइज एन जो कि यूज़र ही स्पेसिफाई करेगा, और उसमें से हमें मैक्सिमम और मिनिमम एलिमेंट जो भी होगा वो प्रिंट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने एन ले लिया यूज़र से इनपुट, इसके बाद हमने एक एरे बना दी ऑफ साइज एन और हमने फॉर लूप लगा के यूज़र से इनपुट ले लिए एरे के सारे एलिमेंट्स, ठीक है। तो अब मैक्सिमम मिनिमम हम कैसे फाइंड करेंगे, हम हर एलिमेंट को जो है हमारी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू से कंपेयर करेंगे हर एलिमेंट ऑफ the array, और जहाँ पे हमें मैक्सिमम जो हमारा करंट मैक्सिमम है उससे ज़्यादा मिल जाता है तो हम मैक्सिमम को अपडेट कर देंगे, और अगर कम मिल जाता है तो हम मिनिमम को अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दो वेरिएबल्स बना लेते हैं, इंट मैक्स नंबर और इंट मिनिमम नंबर। अब एक लूप लगा देंगे हम यहाँ पे जो कि चलेगा ज़ीरो से एन तक, और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि चेक कर लेंगे कि इफ़ हमारा जो नंबर है वो मोर देन मैक्स नंबर है तो क्या कर दो, मैक्स नंबर को अपडेट कर दो।
है ना। और अगर array of i less than minimum of minimum number है तो फिर मिनिमम नंबर को अपडेट कर दो। अब यहाँ पे हमें मैक्सिमम नंबर और मिनिमम नंबर को पहले यहाँ पे इनिशियलाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर हम इनिशियलाइज़ नहीं करते तो हमारा जो कंपाइलर है वो उसको कोई गार्बेज वैल्यू दे देगा, ठीक है। तो इसको हम इनिशियलाइज़ कर सकते हैं एरे ऑफ ज़ीरो से फर्स्ट एलिमेंट से भी कर सकते हैं, वरना एक बेटर अप्रोच रहेगी to initialize it with int minimum. Int minimum क्या होता है कि जो मिनिमम इंटीजर पॉसिबल होता है C++ में, वो उस वैल्यू को हम बोलते हैं इंट मिनिमम। तो हम मैक्सिमम को इंट मिनिमम दे देंगे तो कोई भी वैल्यू जैसे ही इससे बड़ी होगी तो हमारा मैक्सिमम नंबर जो है वो अपडेट हो जाएगा, है ना। और इसको हम दे देंगे इंट मैक्स। तो I hope इसका लॉजिक सबको समझ में आ गया कि हम मैक्सिमम नंबर को इंट मिनिमम क्यों दे रहे हैं और मिनिमम नंबर को मैक्सिमम क्यों दे रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पे लूप कर रहे हैं और जैसे ही कोई नंबर मैक्सिमम से बड़ा मिलता है या मिनिमम से कम तो हम उसको अपडेट कर देते हैं, है ना। तो हमें इनिशियलाइज जो है ऐसे करना पड़ेगा और इसके लिए हमें यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेगी एक हेडर फाइल जो कि होती है सी लिमिट्स, ठीक है। सो इससे जो है हमारा इंट मैक्स में मैक्सिमम इंटीजर आ जाता है और इंट मिनिमम से मिनिमम इंटीजर। तो ये हमने इनिशियलाइज कर दिया अपने मैक्स नंबर और मिन नंबर को। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा और इसको अच्छा बना सकते हैं कि यहाँ पे ये if statement की जगह जो है, ये जो हम तीन लाइनें यूज़ कर रहे हैं, ये एक ही लाइन में काम हो सकता है। इसको कैसे करेंगे कि max number is equal to maximum of max number और एरे ऑफ आई। यहाँ पे हमने क्या किया है, ये जो मैक्स जो हमने फंक्शन यूज़ किया है, this is a built in function, ठीक है, जो कि हमें देता है क्या, मैक्सिमम ऑफ जो दो नंबर्स हमने उसको प्रोवाइड करें, ठीक है। तो वो कंपेयर करेगा कि क्या जो करंट मैक्सिमम नंबर है और जो एरे ऑफ आई है उनमें से क्या ज़्यादा है, और जो भी वैल्यू ज़्यादा होगी वो मैक्स नंबर को एलोकेट हो जाएगी, ठीक है। तो सेम चीज़ हम कर सकते हैं मिन नम के साथ भी, राइट। तो इसके लिए मिन होता है जो हमारा बिल्ट इन फंक्शन होता है, और ये डन। और लास्ट में हम प्रिंट कर देंगे मैक्स नंबर और मिन नंबर। फाइव साइज़ के एरे बना लेते हैं, ठीक है, ten, twenty, forty seven, hundred. तो हमें मिल गया यहाँ पे मैक्सिमम नंबर हो गया हमारा हंड्रेड और मिनिमम हो गया टेन। तो ये हमने प्रोग्राम लिख लिया to find maximum and minimum element in an array. तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे थोड़े और क्वेश्चंस ऑन Arrays, थोड़े कॉन्सेप्ट्स जो Arrays में काम आते हैं। And yeah that's all for this video. Bye.